बीते कल हुए भूस खलन के चलते जौला मुखी मंदिर नियास का मुख्य मार्ग बंद कर दिया गया है श्रद्धालूओं को मंदिर के दर्शन में कोई परिशानी ना हो इसके लिए श्रद्धालूओं को अन्य मार्ग से मंदिर नियास दवारा ले जाया जा रहा है जो श्रद्धालू दर्शन के लिए आ चुके हैं वो पुराना बजार के रास्ते मंदिर नियास तक जा सकते हैं आपको बता दें कि इस रास्ते पर अभी थोड़े दिन पहले ही भूस्खलन हुआ था और इस तरह बार-बार भूस्खलन का होना कहीं किसी बड़े हादसे को न्योता ना दे दे जाला मुखी मंदिर हिमाचल प्रदेश के कांगड़ा जिला के जाला मुखी नामक स्थान पर स्थित है यहां लाको श्रद्धालू माता के दर्शन के लिए पधारते हैं अत्य प्रशासन से अपील है कि वे जल्दी से इस मार की मरम्मत करें ताकि श्रद्धालू को आने में कोई परिशानी के सामना ना करना पड़े